दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Bence Jones protein के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है और इससे एमसीक्यूज बनते ही हैं और कई बार सवाल पूछा गया है Bence Jones protein के ऊपर। तो ध्यान से आप समझेंगे इस टॉपिक को और इसके साथ साथ ये आपकी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है Bence Jones protein के बारे में। तो आप आराम से समझेंगे, step by step complete lecture देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर जो लाइन लिखा है सबसे पहले हम इसका मतलब समझा देते हैं, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आपको बताएंगे। तो light chain of immunoglobulin that are excreted in the urine of patient of multiple myeloma. इस लाइन का मतलब ये है कि यदि किसी पेशेंट को मल्टीपल माइलोमा है, ठीक है, कैंसर है, एक कंडीशन है, मल्टीपल माइलोमा है, तो उसके यूरिन में आपको लाइट चेन इम्यूनोग्लोबुलिन देखने को मिलेगा या लाइट चेन इम्यूनोग्लोबुलिन आपको प्रेजेंट देखने को मिलेगा। इतना आपको समझ में आ गया, सिंपल है। अब हम पढ़ लेते हैं इसको डिटेल में। डिटेल में कैसे पढ़ेंगे, सवाल क्या पूछा जाता है पहले वो देख लेते हैं। सवाल ये पूछा जाता है कि Bence Jones protein हम निम्नलिखित में से किस कंडीशन में पेशेंट को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है, तो वो आपका मल्टीपल माइलोमा हो जाएगा। ठीक है, तो मल्टीपल माइलोमा आपके ऑप्शन में रहेगा तो वो करेक्ट है। या फिर दूसरे तरीके से पूछेगा कि मल्टीपल माइलोमा यदि किसी पेशेंट को है तो उसके यूरिन में हम क्या डिटेक्ट करेंगे, तो उसके यूरिन में हम लाइट चेन इम्यूनोग्लोबुलिन या फिर Bence Jones protein को डिटेक्ट करेंगे। इस तरीके से सवाल पूछा जाता है। जब ऐसा सवाल कोई बनेगा तो आप आंसर करेंगे, मैं आशा करता हूँ। ठीक है, आपको सवाल बता दिया कैसे सवाल इसमें से पूछा जाता है। अब हम इसमें क्या चीज़ें देखते हैं, आपने पढ़ा होगा प्लाज्मा सेल। ठीक है, प्लाज्मा सेल आपने पढ़ा है। तो प्लाज्मा सेल क्या प्रोड्यूस करते हैं, एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करते हैं। क्या प्रोड्यूस करते हैं, एंटीबॉडीज़। एंटीबॉडीज़ इम्यूनोग्लोबिन आपने पढ़ा है। इम्यूनोग्लोबिन्स बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, जिसमें से गम डी करके हमने आपको याद कराया था। ठीक है, इस तरीके से अलग अलग टाइप्स के इम्यूनोग्लोबिन हमने याद करा दिए थे आपको, और इनके स्पेसिफिसिटी क्या क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक फंक्शन क्या क्या होते हैं, सारा डिटेल आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। ठीक है, अब जब इसकी स्ट्रक्चर अब आप पढ़ते हैं तो स्ट्रक्चर आप लोगों ने पढ़ा है डिटेल में। ठीक है, इस तरीके से आपने स्ट्रक्चर पढ़ा है, heavy chain and light chain आपने पढ़ा है। तो इसमें क्या बोल रहा है, लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। ठीक है, लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन, तो हैवी चेन एक दो लाइट चेन आपको देखने को मिल रहे हैं, तो उसमें आपको कापा और लैम्डा देखने को मिलते हैं, जो कि छोटे साइज के होते हैं। समझ में आ रहा है, ये डिटेल में हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं। ये क्यों दोबारा पढ़ा रहे हैं, ये क्योंकि इससे रिलेट कर रहा है, वही चीज़ हम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो प्लाज्मा सेल एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है, जो कि बहुत सारे डिसीजेज, अगर कोई बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन है उस कंडीशन में ये उसको फाइट, उसके अगेंस्ट फाइट करने का काम करता है। इतना आपको समझ में आ गया। अब कंडीशन क्या डेवलप हो जाएगा यदि किसी पेशेंट को मल्टीपल माइलोमा हो गया या प्लाज्मा सेल में कैंसर बन गया। ठीक है, प्लाज्मा सेल कैंसर यदि बन गया है तो उस कंडीशन को हम मल्टीपल माइलोमा बोलते हैं। प्लाज्मा सेल क्या बन गया, कैंसर, उस कंडीशन को हम क्या बोल देंगे, मल्टीपल माइलोमा।
इतना ही क्लियर हो गया आपको। प्लाज्मा सेल अगर कैंसर बन गया तो उस कंडीशन को मल्टीपल माइलोमा। जब प्लाज्मा सेल कैंसर बन जाएगा तो एंटीबॉडीज़ तो प्रोड्यूस कर ही थे और अधिक मात्रा में एंटीबॉडीज़ ये क्या करने लगेगा, बनाने लगेगा या प्रोड्यूस करने लगेगा। तो प्लाज्मा सेल यदि कैंसर बन गया तो और अधिक मात्रा में ये एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करने लगेगा, जिस कारण से ये लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन जो है आपके यूरिन में एक्सक्रीट आउट होने लगेगा या यूरिन में आने लगेगा। तो इसी को आप Bence Jones protein कहते हैं। इतना आपको क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये आपको सारा डिटेल आपको समझ में आ गया, क्या क्या चीज़ें हमने बताया आपको। अब ये जो लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन है इसकी कुछ खासियत है या कैरेक्टरिस्टिक है, उस पर हम बात कर लेते हैं, ठीक है। किसका? लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन का। इतना मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो दोबारा से आप इस लेक्चर को देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, एक ही बार में आपको याद हो जाएगा। अब इस लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन की कुछ खासियत है, जब आप उसी के अकॉर्डिंग आप टेस्ट परफॉर्म करते हैं यूरिन में, जब आप इसको हीट करते हैं, ठीक है, किसी भी प्रोटीन को आप जब आप डिटेक्ट करते हैं यूरिन में तो उसको हीट प्रेसिपिटेशन टेस्ट आप परफॉर्म करते हैं ना, ठीक है, तब उस कंडीशन में हम इसको जब परफॉर्म, नॉर्मल प्रोटीन और इस प्रोटीन में फ़र्क क्या है, ठीक है, इसमें एक खासियत है, जब आप इसको 60 डिग्री टेम्परेचर पर हीट करेंगे तब ये क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा। कितने पे? 60 डिग्री टेम्परेचर पर। अब जब इसका टेम्परेचर आपने और बढ़ा दिया, टेम्परेचर आपने 100 कर दिया, तो इस कंडीशन में ये डिजॉल्व हो जाएगा, जबकि अदर प्रोटीन है वो डिजॉल्व नहीं होते हैं, ठीक है। 100, फिर वापस आप 100 से इसको ले आइए 60 पर, तब ये दोबारा प्रेसिपिटेट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। और टेम्परेचर आप कम कर दीजिए, रूम टेम्परेचर पे ले आइए, तब ये क्या हो जाएगा, फिर से आपका डिजॉल्व हो जाएगा। ये कंडीशन आपको समझ में आ रहा है। ये खासियत किसका है, लाइट चेन इम्यूनोग्लोबिन का या Bence Jones protein का, जब आप डिटेक्ट करेंगे तो इसी के अकॉर्डिंग आप यूरिन में टेस्ट परफॉर्म करते हैं। किसमें? यूरिन में। आपने यूरिन का सैंपल लिया, यूरिन के सैंपल को सबसे पहले उसको एसिडिफाई करेंगे, इसके लिए आप एसिडिक एसिड डालते हैं। एसिडिफाई करने के बाद उसको हीट करेंगे। हीट आपने किया, अगर प्रेसिपिटेट हुआ तो ज़रूरी नहीं है कि वो Bence Jones protein ही, ठीक है, साधारण प्रोटीन भी हो सकता है। अगर प्रेसिपिटेट हुआ तो आप उसको फिल्टर कीजिए। फिल्टर करने के बाद आप क्या करेंगे, जो Bence Jones protein है वो फिल्टर नहीं होगा, बाकी सारे अदर प्रोटीन फिल्टर हो जाएंगे। जो फिल्टर नहीं हुआ उससे आप ये टेस्ट परफॉर्म करेंगे हीट वाला, ठीक है। जब आप हीट करेंगे 60 डिग्री टेम्परेचर पर ले जाएंगे वो प्रेसिपिटेट होगा, 100 पे ले जाएंगे डिजोल्व हो जाएगा, फिर कम करेंगे टेम्परेचर 60 पर, फिर प्रेसिपिटेट हो जाएगा, उसके बाद रूम टेम्परेचर पर लाएंगे तो डिजोल्व हो जाएगा। तो कंफर्म है कि इसमें Bence Jones protein प्रेजेंट है या उस पेशेंट को मल्टीपल माइलोमा हो सकता है। ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है, इतना समझ लो आप, ठीक है। ये कौन सा टेस्ट है? स्क्रीनिंग टेस्ट है, कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है।
क्लियर है? अगर आपको ये केवल आपके पुराने समय में ये टेस्ट परफॉर्म किए जाते थे मल्टीपल माइलोमा को डिटेक्ट करने के लिए, लेकिन मॉडर्न जब टेक्नोलॉजी आ गए तो उस कंडीशन में आप सीरम प्रोटीन इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे तो उसमें कंफर्म हो जाएगा। अगर एम बैंड दिख जाता है उसमें तो समझ में आ जाता है कि हाँ इसको मल्टीपल माइलोमा है। समझ में आ गया इतना तो बहुत आसान था। अगर इसमें से कोई सवाल पूछेगा तो आप, आप बता सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे सवाल बन सकते हैं, आप खुद सवाल बना सकते हैं और मैंने आ, सवाल बता दिया आपको किस तरीके से सवाल इसमें से बन सकते हैं। I hope आपको video समझ में आ गया होगा, लेक्चर समझ में आ गया होगा, Bence Jones protein समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो video को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि नोटिफिकेशन आपको हमारे एमसीक्यूज़ क्लास चल रहे हैं कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए वो आपको मिल सकें, ठीक है। अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें ताकि वो लोग भी ज्वाइन कर सके classes. Thank you so much.